नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का StockLy यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हम यह चैनल में वीडियोस पोस्ट करते हैं related to long term investment, short term investment और इंट्राडे के लिए कुछ स्टॉक्स रिकमेंड करते हैं, उसके प्राइस रेंज, टारगेट प्राइस भी आपको बताते हैं। अगर आपने अभी तक बाकी वीडियोस नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे, तो आप वहां जाके बाकी के वीडियोस देख सकते हो और इन्वेस्टमेंट के लिए और अच्छे खासे आपको ऑप्शंस वहां पे मिल जाएंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। आज की वीडियो में हम देखने वाले Long Term Investment के लिए एक तगड़ा स्टॉक जिसका फाइनेंशियल और टेक्निकल एनालिसिस आज की वीडियो में हम देखेंगे। वीडियो में आगे मैं आपको बताऊंगा यह स्टॉक आपको कब खरीदना है, कब बेचना है, क्या है इसकी टारगेट प्राइस, और वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा मेरा पर्सनल ओपिनियन, मैंने इस स्टॉक में कितना पैसा इन्वेस्ट कर रखा है या आगे करने वाला हूँ, मेरे पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है या नहीं है, तो ये सब हम जानेंगे आज की वीडियो में। दोस्तों हम आ गए हैं स्क्रीनर डॉट कॉम की स्क्रीन पर। हम अब देखने वाले हैं स्टॉक का फाइनेंशियल और टेक्निकल डेटा। इस कंपनी का मार्केट कैप है अठारह सौ चौंतीस करोड़ रुपए, उनतीस सौ अड़सठ रुपए के आसपास हमें आज की डेट में यह स्टॉक ट्रेड होते हुए दिख रहा है। स, उस इस स्टॉक का हाई है सैंतीस सौ उन्नबे रुपये और लो है पाँच सौ पैंसठ रुपये। स्टॉक का पी सत्ताईस पॉइंट आठ है जो कि ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। बुक वैल्यू दो सौ बावन रुपये है। डिविडेंड भी ये स्टॉक पे कर चुका है zero point six point zero six percent का। आर ओ सी इक्यावन पॉइंट नौ percent, R O E forty three point two percent, face value पाँच रुपये। डेप्ट है कंपनी पे सोलह पॉइंट चार करोड़ का, लेकिन इस कंपनी के नेट कैश फ्लो या फिर प्रॉफिट ग्रोथ को अगर देखा जाए तो ये डेप्ट एकदम ना के बराबर है। कंपनी चाहे तो इजीली पे कर सकती है। प्रमोटर होल्डिंग 73.8% है, डेप्ट टू इक्विटी रेशियो 0.11 है, प्रॉफिट ग्रोथ 372% है। सी एम पी 194 तीन महीने का रिटर्न हमें छियासठ पॉइंट पाँच परसेंट देखने को मिल रहा है। जो इस सेक्टर के बाकी स्टॉक्स के देखा जाए तो इस यह स्टॉक में काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। एक साल का रिटर्न है 406% जो काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को यहाँ मिल रहा है। यह है एक साल का चार्ट और हम अगर देखते हैं तो पाँच सौ छियासठ, पाँच सौ छियासी रुपये पे हमें ये ट्रेड होते हुए दिख रहा था इकतीस अगस्त 2020 में, और हमें यह स्टॉक आज की डेट में मतलब 30 अगस्त 2021 को उनतीस सौ अड़सठ रुपये दस पैसे के आसपास ट्रेड होते हुए दिख रहा है, जो एक साल में काफ़ी ज़्यादा चेंज होते हुए दिखा है, हमें का, काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिली है। कंपनी के प्रोज की बात करें तो डेप्ट एकदम कम हो चुका है, डेप्ट फ्री मान सकते हैं क्योंकि net cash flow, profit, profit after tax सब कुछ इसका बहुत ही अच्छा है, इजीली डेप्ट पे कर सकती है। एक क्वार्टरली जो रिजल्ट है जो एक्सपेक्ट किए थे उससे कई गुना ज़्यादा अच्छे देखने को मिल रहा है। पाँच साल का सी ए जी आर thirty seven point twenty two percent है, रिटर्न ऑन इक्विटी तीन साल का अट्ठाईस पॉइंट छप्पन परसेंट है। अगर कॉन्स की बात करें तो बुक वैल्यू के ग्यारह पॉइंट अस्सी टाइम्स ये ट्रेड होते हुए दिख रहा है। कंपटीटर्स की बात करें या पीयर कंपटीटर्स की वो कंपैरिजन जिसके साथ कर रहे हैं उनकी बात करें तो Divi's lab, Gland Gland Pharma, Lupin, Jubilant Pharma, Hikal, Sequent Science जैसी अच्छी खासी कंपनियां इसकी कॉम्पिटिटर्स हमें देखने को यहाँ पे मिल रही है। अगर हम लोग इस कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करते हैं तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्च 2021 में 21 करोड़ का था और जून 2021 में 23 करोड़ का देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स मार्च 2021 के क्वार्टर में 21 करोड़ था और प्रॉफिट बिफोर टैक्स जून 2021 के क्वार्टर में 26 करोड़ देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट की अगर बात करते हैं तो मार्च 2021 में 14 करोड़ था और जून 2021 में 19 करोड़ देखने को मिल रहा है, जो हर क्वार्टर में हमें आप दे, आप देख सकते हैं हर क्वार्टर में यह जो इसका नंबर्स है ये बढ़ते हुए नजर आ रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की अगर बात करते हैं तो मार्च 2020 में 23 करोड़ था, मार्च 2021 में 77 करोड़ हो चुका है, ये दुगने तिगने से भी ज़्यादा हो गया है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करते हैं तो 14 करोड़ मार्च 2020 में था और 76 करोड़ मार्च 2021 में। नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो 11 करोड़ मार्च 2020 में था, 55 करोड़ मार्च 2021 में है। मेरे हिसाब से तो यह स्टॉक का डेटा काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। हम बात कर ले कर रहे हैं NGL fine chemical limited की। यह कंपनी फार्मास्यूटिकल कंपनी से रिलेटेड है। ये फार्मा फार्मा कंपनी के लिए कुछ बाय प्रोडक्ट बनाती है, एपीआई बनाती है फार्मा फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट के लिए। इस कंपनी का काफ़ी इंडियन और ग्लोबल कंपनीज के साथ टाई अप है। यह कंपनी का मेन प्रोडक्ट जो है वो एपीआई है। यह एपीआई प्रोडक्ट से इस कंपनी को 89% शेयर प्रॉफिट मिल जाता है। अगर हम लोग इस कंपनी के बाकी रेशो की बात करते हैं तो कंपाउंड सेल्स ग्रोथ 10 साल का 22% है, 5 साल का 22% है, 3 साल का 31% है। कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करते हैं तो 10 साल का 37%, 5 साल का 37%, 3 साल का 64% है। स्टॉक प्राइस सीएजीआर की बात करते हैं तो 10 साल का 70%, 5 साल का 53%, 3 साल का 84% और एक साल का 407% देखने को मिल रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करते हैं तो 10 साल का 26%, 5 साल का 27%, 3 साल का 29% और पिछले साल का 43% हमें देखने को मिल रहा है। बैलेंस शीट की अगर बात करते हैं मार्च 2020 में एक सौ छप्पन करोड़ था और मार्च 2021 में 206 करोड़ है। टोटल लायबिलिटी और टोटल असेट्स की बात करते हैं मार्च 2020 में एक सौ छप्पन करोड़ के थे, मार्च 2021 में 206 करोड़ के हो गए हैं। नेट कैश फ्लो की बात अगर करते हैं तो मार्च 2020 में माइनस जीरो था और मार्च 2021 में 2 करोड़ के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। और कैश बाकी रेशो अगर देखते हैं तो क्या कैश कन्वर्शन साइकिल देखते हैं मार्च 2020 में 111 था और मार्च 2021 में 108 देखने को मिल रहा है, मतलब ये करोड़ में है नंबर्स, ठीक है। और अगर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं तो प्रमोटर होल्डिंग दोनों क्वार्टर में मतलब मार्च 2021 और जून 2021 में 73.81 परसेंट प्रमोटर होल्डिंग देखने को मिल रही है। डीएलएल ज़ीरो है। प्रमोटर होल्डिंग पब्लिक होल्डिंग अगर देखते हैं तो मार्च 2021 में 26.19 था, जून 2019 में, जून 2021 में भी 26.19 देखने को मिल रहा है। अगर मेरा फाइनल डिसीजन देखते हैं यह स्टॉक को लेकर तो यह लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के हिसाब से काफ़ी अच्छा स्टॉक है। यह स्टॉक को खरीद के आप एक दो साल या फिर जब तक चाहे तब तक आप इसको होल्ड कर सकते हैं। प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, लॉस डेप्ट बहुत ही कम है। और मेरे हिसाब से तो अगर आप इस शेयर को आज के डेट में खरीदने के बाद एक आध दो साल रखते हैं तो ये आपको कम से कम सौ परसेंट से तो ज़्यादा ही रिटर्न दे देगा। मैं, मेरे पास पोर्टफोलियो में अभी तो सिर्फ दो ही स्टॉक पड़े हैं क्योंकि मैं इस स्टॉक के टेक्निकल फाइनेंशियल एनालिसिस कर रहा था, मेरे को पता नहीं था। लेकिन जैसे ही ये स्टॉक में डीप आता है, को प्राइस रेंज थोड़ा और कम हो जाता है, मैं कम से कम सौ शेयर खरीदने का सोच रहा हूँ यह स्टॉक के। तो आप हमें कम नीचे कमेंट करके बताना आप क्या सोच रहे हैं, आपको लग रहा है क्या ये खरीदना चाहिए या नहीं चाहिए। अगर मेरे पर्सनल ओपिनियन की बात करते हैं या फिर मेरे डिसीजन की बात करते हैं यह स्टॉक को लेकर, तो मेरे हिसाब से आपने हर डिप में यह स्टॉक कम से कम 10 यूनिट तो खरीदने ही चाहिए। और मैं पूरा फंड ये एक ही स्टॉक में आप इन्वेस्ट मत कीजिए क्योंकि डाइवर्सिफिकेशन बहुत ज़रूरी है। आपके ओवरऑल फंड का कम से कम 20% फंड या 10% फंड आप यह स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और एक और बात, अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपनी तरफ से इसका फाइनेंशियल टेक्निकल डेटा देखिए, खुद के हिसाब से रिसर्च कीजिए, क्योंकि अगर आपका कुछ भी फाइनेंशियल लॉस हो जाता है तो इसके लिए हम रिस्पॉन्सिबल नहीं रहेंगे। आपका आपका अभी तक का जो भी टाइम था, आपने बहुमूल्य समय दिया हमें यह वीडियो देखने के लिए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तब तक के धन्यवाद।